नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिर्फ दो टॉपिक पर कि DM डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से भी ज़्यादा पावर ज़िले में किसको होती है, और दूसरा टॉपिक है कि DM डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और DJ डिस्ट्रिक्ट जज में क्या अंतर है, इनकी क्या शक्तियाँ।
इससे पहले आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ, नई नई जानकारियाँ आपको मिल सकें। और चैनल सब्सक्राइब करने से आपको लाभ ही पहुंचेगा, आपको जानकारी पहुंचेगी, ना कि कोई हानि होगी। आते हैं अपने टॉपिक पर। DM जिले का सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी होता है और DM से भी ज़्यादा पावरफुल डिस्ट्रिक्ट जज यानी कि DJ को होती हैं। अगर वो चाहे तो DM को भी कोर्ट आने को मजबूर कर सकता है और उससे सवाल जवाब कर सकता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि DM से भी ज़्यादा पावरफुल डिस्ट्रिक्ट जज को होती है। आते हैं अपने दूसरे टॉपिक पर कि DM और DJ में क्या अंतर होता है। तो सबसे पहले अंतर आप ये जान लीजिए कि DM डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी कि जिला अधिकारी होता है और DJ डिस्ट्रिक्ट जज यानी कि जिला न्यायाधीश होता है। DM के अंडर में प्रशासनिक यानी कि प्रशासन का सबसे बड़ा जिला अधिकारी होता है और एक कार्यपालिका यानी कि कार्य क्षेत्र का सबसे बड़ा अधिकारी है। जो भी जिले में कार्य होगा उसके बिना परमिशन के या कहें तो DM उसे रुकवा सकता है। पर न्यायिक क्षेत्र का जो न्यायालय संबंधित केस या जो भी है उसके सबसे बड़ा अधिकारी डिस्ट्रिक्ट जज होता है, जिला न्यायाधीश होता है। अगर जिला न्यायाधीश चाहे तो DM को भी कोर्ट आने को मजबूर कर सकता है और उससे सवाल जवाब कर सकता है। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि DM से भी ज़्यादा पावरफुल डिस्ट्रिक्ट जज होता है। लेकिन कई लोग नहीं जानते कि DM और DJ में क्या अंतर है। कई लोग जानते हैं कि DM ही जिला न्यायाधीश होता है। अगर आपके मन में कोई प्रश्न आ रहा है या आप इससे अच्छी राय देना चाह रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाले नए नए वीडियो आपके पास आते रहें।